हेलो दोस्तों, नमस्कार। देखिए, आज का जो वीडियो है स्पेशली मैं बहुत ही जल्दी बना रही हूँ क्योंकि ग्रहण आज ही पड़ने वाला है और काफ़ी जो मेरी प्रेग्नेंट महिलाएँ हैं, मेरी प्यारी सी जो प्रेग्नेंट लेडीज़ें हैं, उनके मन में बहुत ज़्यादा डाउट है। अभी भी टाइमिंग को लेकर बहुत ज़्यादा डाउट है और वो ये भी पूछती है कि क्या हम सो सकते हैं, सब्जियां काट सकते हैं, क्या कर सकते हैं, क्या नहीं। इसको लेकर बहुत ज़्यादा प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं, उनके मन में बहुत सारे ऐसे डाउट चल रहे हैं। तो घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आज की इस वीडियो में आज हम टाइम के बारे में जानें, सब कुछ जानेंगे, डिटेल से टाइमिंग जानेंगे और कहाँ कहाँ दिखाई दे रहा है ये ग्रहण वो भी जानेंगे। साथ ही गर्भवती महिलाओं को किन बातों का ध्यान रखना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, उसके बारे में भी जानेंगे। तो प्लीज़ आप वीडियो को मिस ना करें, पूरा ज़रूर देखें। गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बगल में जो आपको बेल आइकन दिखता है उसे ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कि हमारी हर आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। देखिए गाइस, आगे चलकर जल्द ही चंद्र ग्रहण भी पड़ने वाला है और आप चाहते हो कि आपको टाइम से पहले ही जानकारी मिल जाए तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बगल में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। आपको टाइम से पहले ही वीडियो मिल जाएगी। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं और जान लेते हैं सूर्य ग्रहण के बारे में डिटेल से। दोस्तों, साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण अप्रैल माह में लगने जा रहा है। दोस्तों, सबसे पहले ये जानेंगे कि सूर्य ग्रहण आखिर होता क्या है। देखिए, सूर्य ग्रहण एक खगोलीय घटना होती है। धार्मिक तौर पर इस सूर्य ग्रहण को अशुभ माना जाता है। ऐसे में आइए जानते हैं कि ये इंडिया में सूर्य ग्रहण दिखाई देगा कि नहीं दिखाई देगा, इसकी डेट, समय और सूतक काल के बारे में सब कुछ डिटेल से जानते हैं। सबसे पहले दोस्तों जानते हैं कि सूर्य ग्रहण आखिर होता क्या है। सूर्य ग्रहण उसे कहा जाता है दोस्तों जब चंद्रमा सूर्य को पूरी तरह ढक देता है। ऐसे में होता क्या है दोस्तों कि जो सूर्य की किरणें होती है वो धरती तक नहीं पहुंच पाती और इसे ही दोस्तों सूर्य ग्रहण कहा जाता है। जब चंद्रमा सूर्य को आंशिक रूप से ढकता है तो सूर्य की किरणें धरती तक बहुत ही कम मात्रा में आ पाती है, जिसे हम आंशिक सूर्य ग्रहण कहते हैं। वहीं चंद्रमा सूर्य के मध्य भाग को जब ढकता है तो इस स्थिति में सूर्य एक अंगूठी की तरह नजर आने लगता है। तब इस स्थिति को दोस्तों वलयाकार सूर्य ग्रहण कहा जाता है। देखिए, अब आपने ये तो समझ लिया कि सूर्य ग्रहण होता क्या है, किसे कहा जाता है। अब जानते हैं इसकी टाइमिंग के बारे में। काफ़ी लोग हैं जो प्रेग्नेंट हैं, खास करके उन्हें टाइमिंग को लेकर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न है, बहुत ज़्यादा डाउट है। तो कोई बात नहीं, आपकी जो जो भी डाउट है आपके मन में वो क्लियर हो जाएगा। वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें। देखिए, साल का पहला सूर्य ग्रहण जो कि आज 30 तारीख है और रात से स्टार्ट हो रहा है, रात से स्टार्ट हो रहा है, 30 अप्रैल की रात से स्टार्ट हो रहा है, लेकिन बारह बजकर पंद्रह मिनट से शुरू होगा तो 1 मई लग जाएगा और सुबह चार बजकर सात मिनट तक रहेगा। मतलब 1 मई चार बजकर सात मिनट तक सुबह तक रहेगा। आपने समझ लिया होगा, अगर नहीं समझ पाए आप फिर भी तो मैं एक बार और आपको बताना चाहूँगी, वो ध्यान से सुनिएगा।
साल का ये पहला सूर्य ग्रहण है जो कि आज रात मतलब 30 अप्रैल की रात में लगने वाला है। बारह बजकर पंद्रह मिनट से शुरू होगा, जो कि एक मई स्टार्ट हो जाएगी। समझ रहे हैं आप, एक मई स्टार्ट हो जाएगी और सुबह चार बजकर सात मिनट तक रहेगा। यह सूर्य ग्रहण आंशिक सूर्य ग्रहण होगा, ठीक है। अब आपने टाइमिंग समझ लिया है। चलिए अब आपकी काफ़ी सारी ये क्वायरीज आ रही थी कि गर्भवती महिलाओं को क्या सब्जियां काटनी है या फिर नहीं काटनी है, क्या पहले हम सब्जियां काट सकते हैं, क्या इसका सूतक मान्य होगा या फिर नहीं होगा, इंडिया में दिखाई दे रहा है या नहीं दे रहा है और कहाँ कहाँ दिखाई दे रहा है। काफ़ी सारे ऐसे गर्भवती महिलाओं के मन में डाउट चलते हैं, क्योंकि आपके काफ़ी सारे कमेंट मैंने पढ़े थे, तो मैंने चाहा एक प्रॉपर वीडियो बनाया जाए इस टॉपिक पर जिससे कि आप लोगों की हेल्प हो सके। चलिए अब ये जान लेते हैं कि गर्भवती महिलाओं को करना क्या है। देखिए वैसे तो ये मैं आपको क्लियर बता देना चाह रही हूँ, ये इंडिया में नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन अगर गाइस अगर फिर भी आप आ, नियम पालन करना चाहते हैं तो ज़रूर कर सकते हैं, इसमें कोई भी टेंशन लेने की बात नहीं है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। ये सूर्य ग्रहण है, इंडिया में दिखाई नहीं दे रहा है और ना ही इसका कोई भी सूतक मान्य होगा। जब इंडिया में दिखाई नहीं देगा तो इसका कोई भी सूतक मान्य नहीं होगा। अब ये कहाँ कहाँ दिखाई दे रहा है सबसे पहले ये जानते हैं। दो, दोस्तों ये दक्षिणी अमेरिका के दक्षिणी पश्चिमी हिस्से, प्रशांत महासागर, अटलांटिक और अंटार्कटिका में नजर आएगा। ये भारत में बिल्कुल भी नजर नहीं आएगा, ठीक है, आप समझ गए होंगे। अगर फिर भी गर्भवती जो महिलाएं हैं उनके मन में डाउट है तो दोस्तों आप नियम पालन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, चाहे वो दिखाई दे रहा है या फिर नहीं दे रहा है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये गर्भवती महिलाओं की इच्छा के ऊपर डिपेंड करता है, अगर वो करना चाहती हैं तो कर सकती हैं। चलिए अब ये जान लेते हैं कि गर्भवती महिलाओं को करना क्या है, सबसे पहले जान लेते हैं। देखिए ग्रहण काल के दौरान पहली बात तो ये जो ग्रहण पड़ रहा है वो रात में पड़ रहा है, तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आप अच्छे से आराम से सो सकती हैं और हमेशा आप लेफ्ट करवट सोने की कोशिश करें, जिससे कि आपके बेबी को दिक्कत नहीं होगी, आपको भी दिक्कत नहीं होगी और आपके बेबी का ऑक्सीजन लेवल एकदम ठीक रहेगा। तो हमेशा आप लेफ्ट करवट ज़्यादा से ज़्यादा सोने की कोशिश करें, बिल्कुल भी टेंशन ना लें, एकदम कंफर्टेबल कपड़े पहने, एकदम ढीले ढाले कपड़े पहने जिससे कि आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। इस बात का आप ध्यान रखें, आप आराम से सो सकती हैं। और काफ़ी महिलाओं के ऐसे कमेंट आ रहे थे कि क्या हम ग्रहण काल के ग्रहण काल जब स्टार्ट होता है उससे पहले सब्जियां काट सकते हैं या फिर नहीं। देखिए जब इसका सूतक मान्य नहीं होगा भारत में, खास करके मैं भारत की बात कर रही हूँ, इंडिया की बात कर रही हूँ, इसका सूतक काल भारत में मान्य नहीं होगा क्योंकि ये दिखाई नहीं दे रहा है। तो आप ऑफकोर्स सारे काम कर सकती हैं, कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आशा करते हैं आपके मन में जितने भी डाउट थे वो क्लियर हो गए होंगे। आप आराम से जो चाहे वो कर सकती हैं और आप नियम पालन करना चाहती हैं तो वो भी आप कर सकती हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। हाँ, लेकिन एक बात आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, आने वाले कुछ दिनों में ही जल्द ही चंद्र ग्रहण पड़ने वाला है, वो पूरी तरह इंडिया में दिखाई देने वाला है और उसमें आपको 100% नियम पालन करने ही होंगे। अगर आप चाहती हैं कि आपको टाइम से पहले ही चंद्र ग्रहण आने से पहले ही आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाए तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे कि आपको टाइम से वीडियो मिल जाए। तो गाइस, अगर हमारी वीडियो आप लोगों को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और किसी टॉपिक पर।